चलिए जानते हैं कि गणेश विसर्जन किस तरह से किया जाए और क्या इसका शुभ मुहूर्त है इस वीडियो में हम वह सभी बातें जान लेते हैं और कौन से उपाय किये जाएं दस दिनों तक चलने वाला गणेश उत्सव गणेश उत्सव पर्व अनंत चतुर्दशी तित पर घरों और बड़े-बड़े पंडालून में स्थापित भगवान गणेश की प्रतिमा को जल में विसर्जित किया जाएगा सुख सम्रिद्धि और विग्ण हर्ता भगवान गणेश को भाद्रपद माह की चतुर्थी तिति पर विधी विधान के साथ पूजा करते हुए घर पर स्थापित किया जाता है और अनंत चतुर्दशी पर विसर्जन के साथ समाप्त हो जाता है। जाता है तो कारियों में बढ़ाएं नहीं आती और कार्य सफल होता है। चतुर्दशी के दिन भक्त भगवान गणेश की प्रतिमा को पवित्र नदी, स्वच्छ तालाब या समुद्र में विसर्जित करते हैं। कुछ लोग घर पर ही बालटी या बड़े टब में गणेश विसर्जन भी करते हैं। लेकिन इस साल गणेश विसर्जन के दिन सुबह से रात तक भद्रा का साया रहने वाला है। ऐसे में लोगों के मन में सवाल है कि गणेश विसर्जन के दिन किस समय बप्पा को विदा करना शुब रहेगा। अंत चतुरदशी के दिन गणेश विसर्जन के मुहूर्त 17 सितंबर 2024 को गणपती विसर्जन के कई शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। अंत चतुरदशी के दिन पपा का विसर्जन होता है। विसर्जन के दौरान भक्त रित्य करते हैं, गाते हैं, रंग उडाते हैं और बप्पा को धूमधाम से विदाई देते हैं। गणपती विसर्जन हमेशा पानी में ही करना चाहिए, सबसे पहले किसी लकडी की थाली में पीला या लाल कपडा बिछा कर उस पर स्वास्थिक बना लें। गमले में अक्षत फूल रखकर गणपती की मूर्ती को रखें, बप्पा की मूर्ती की विधिवत पूजा करें, फल और फूल चढ़ाएं और मोदक का भोग लगाएं। गणपती जी के साथ साथ मूर्ती के पूजा से जुड़ी चीजों को विसरजित करें, इसके बाद क्षमा प्रार्थना करते हुए बप्पा के अगले वर्ष आने की काम ना करें, पंचांग के अनुसार, शुभ मुहूर्त और बिधिपूर्वक विसरजन से ही बप्पा की क्रिपा प्राप्त होती है, राहुकाल में गणपती का विसरजन न करें, गणेश विसरजन के दिन क्या उपाय करें, पिगड़ा काम बन जाएगा, अक्सर देखा जाता है कि हम किसी काम के पूरे होने के लिए लगातार कोशिश करते हैं, लेकिन वह पूरा नहीं हो पाता ह तो अब आप चिंता छोड़कर चार नारियल एक माला में पिरोकर गणेश जी को अरपित करें, आपका काम बन जाएगा परीक्षा में असफलता, अगर आप परीक्षा में बार बार असफल हो रहे हैं, या आप नौकरी के लिए इंटरव्यू में असफल हो रहे हैं, तो नहीं है साथ, अगर आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है और आप उसे अपने अनुकूल बनाना चाहते हैं, तो गजानन का जलाबिशेक करके लड़्डू का भोग लगाएं और प्रार्थना करें, ऐसा करने आपका काम हो जाएगा, समस्याओं का ऐसे करें, समाध यदि आप किसी समस्या से लगातार परिशान हैं, तो गणपति का स्वरूप कहे जाने वाले हाथी को हरा चारा खिलाकर प्रार्थना करने से आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा धन प्राप्ति के लिए उपाएं अगर आप तंगी से परेशान हैं और धन प्राप्ति करना चाहते हैं तो प्राप्त, काल उठकर स्नान करें और गाय को शुद्ध घीयव गुड का भोग लगाएं। आपकी समस्या जल्द समाप्त होगी अगर आता है ज्यादा गुस्या अगर आपकी गुस्याल प्रवत्ति से आपको कई कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है तो आप लाल रंग का फूल साथ दिनों तक भगवान गणेश को चणाएं। आपका क्रोध खत्म हो जाएगा लाहट खत्म करना चाहते हैं तो केले की एक माला बनाकर भगवान गणेश को चढ़ाएं। ऐसा करने से वाणी दोश से मुक्ति मिलती है पारिवारिक कलह से। पचने के उपाय आपका परिवार। अगर पारिवारिक कलह से जूझ रहा है तो बुधवार के दिन गणेश ज जी की प्रतिकात्मक मूर्ती बनाकर घर के मंदिर में स्थापित करें और रोज उसकी पूजा करें। ऐसा करने से सुख बना रहता है। घर के मुख्य दर्वाजे के पास गणेश जी की मूर्ती की स्थापना करने से घर में सुख और सम्रिध्धि बनी रहती है। गणपती विसर्जन का महत्व क्या है गणेश विसर्जन के माध्यम से ये माना जाता है कि भगवान गणेश अपने माता पिता भगवान शिव और देवी पार्वती के साथ कैलाश परवत पर वापस जाते हैं। जो सर्वशक्तिमान के दोनों रूपों, भौतिक रूप के साथ साथ आध्यात्मिक रूप, निराकार पर भी श्रद्धा व्यक्त करता है, यह उत्सव जन्म, जीवन और मृत्यु के चक्र के महत्व को दर्शाता है, और इस तथ्य पर जोड देता है कि जीवन में सब कुछ क गणपती जी को अच्छी शुरुवात का देवता माना जाता है, और माना जाता है कि वह विसर्जन के समय घर और परिवार की सभी बाधाओं को अपने साथ ले जाते हैं, यह शायद सबसे प्रमुक्त योहारों में से एक है, जिसका समाज के हर वर्क को बेसबरी से इंतजा गणपती विसर्जन की विधी क्या है अनंत चतुर्दशी के दिन शुभ मुहूर्त में गणेश जी की प्रतिमा का विसर्जन किया जाता है, परंतु विसर्जन से पहले पपा की विधी विधान से पूजा की जाती है, इसके लिए सबसे पहले भगवान गणेश की रोली, चंदन, अक्षक, फूल, माला आदी अर्पित कर गणेश जी को मोदक समेद पसंदीदा चीजों का भोग लगाएं। साथ ही पूजन के बाद धूप दीब जलाकर मंत्र जाप और आरती करें। फिर गणपती बप्पा से बीते दस दिनों में पूजन के दौरान हुई भूल चूप के लिए क्षमा मागी। इसके बाद भगवान गणेश को अर्पित की हुई सभी चीजों को एक पोठली में बांध ले। फिर बप्पा की मूर्ती को गाजे बाजे के साथ विसर्जन के लिए ले कर जाएं तथा किसी पवित्र नदी में विसर्जित कर दे। ध्यान रहे कि विसर्जन के दौरान गणेश जी की मूर्ति को एक दम से पानी में न छोड़ें, बलकि प्रतिमा को धीरे धीरे विसर्जित करें। इसके बाद हाथ जोड़ धाकर भगवान गणेश से कृपा प्राप्ति और अगले साल जल्दी आने की प्रार्थना करें। गणपति विसर्जन की कथा क्या है? धार्मिक ग्रंथों के अनुसार श्री वेद व्यास ने गणेश चतुर्थी से महा भारत कथा श्री गणेश को लगातार दस दिन तक सुनाई थी जिसे श्री गणेश जी ने अक्षरश लिखा था। दस दिन बाद जब वेद व्यास जी ने आँखें खोली तो पाया कि दस दिन की अथक मेहनत के बाद गणेश जी का तापमान बहुत अधिक हो गया है। तुरंत वेद व्यास जी ने ग गणेश जी को निकट के सरोवर में ले जाकर ठंडा किया था। इसलिए गणेश स्थापना कर चतुरदशी को उनको शीतल किया जाता है। भगवान गणेश ने तुलसी के विवाह के प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। जिसके बाद तुलसी ने गणेश जी को दो विवाह होने का श्राप दे दिया था। शायद ही वजह है कि गणेश जी की पूजा आराधना में तुलसी अर्पित करना वर्जित बताया गया है। इस दौरान बुजुर्ग, महिला और बच्चों का अपमान न करें। बच्चों पर बच्चों पर हात न उठाएं। हिंसा से दूर रहें। इन दस दिनों में मन, वचन और कर्म से हिंसा से दूर रहें। मन में बुरे भाव ना आने दें، शारीरिक संबंध न बनाएं। इस दोरान शारीरिक संबंध बनाना अच्छा नहीं माना जाता। अता ब्रह्मचर्य का पालन करें, तामसिक भोजन न करें। इस दौरान मांस, मटन, मचली या अंडे जैसा तामसिक भोजन न करें। भूमी के अंदर उगने वाले कंद मूल जैसे प्याज लहसुन, मूली, चुकंदर, गाजर का सेवन नहीं करना चाहिए। पहले बप्पा क भोग लगाना न भूलें, कुछ भी खाने से पहले बप्पा को भोग लगाएं, इसके बाद ही भोजन करें। बप्पा को अकेला न छोड़ें। घर से बाहर जा रहे हैं, तो परिवार का कोई न कोई सदस्य घर पर रहे, उन्हें अकेला छोड़ कर न जाएं। ये बुरे आदत से दूर रहें, नशा न करें, पवित्रता का रखें, ध्यान घर में गंदगी न करें, प्रतिदिन स्नान करें, कोई महिला पीरियड से हैं तो पवित्रता का ध्यान रखें। सफेद या लाल रंग के कपड़े पहन कर करनी चाहिए, गणेश भगवान के सामने दीपक जलाते समय बार बार उसका स्थान न बदलें, क्योंकि कई लोग दिया जमीन पर जलाने के बाद उसे सिंघासन पर रखते हैं या उसकी स्थिती को ठीक करते हैं। मगर जोतिश शास्त्र के अनुसार ऐसा करने से पूजा का कोई फल नहीं मिलेगा माताएं। बहनों कमेंट बॉक्स में आप अपनी राश्य जरूर से डाल दें। में संकट आ सकते हैं, गजानन को भोग में लगाई गई चीजें पूजा के बाद सिंघासन पर न छोड़ें। इससे घर में दरिद्रता आ सकती है। तब उन्हें 21 गाठों वाली दूरवा दी गई थी। ऐसे में पूजा में 21 गाठों वाली दूरवा ही चड़ाएं। इससे कम दूरवा चड़ाने पर पूजा सार्थक नहीं मानी जाएगी गणेश जी की घर में एक से ज्यादा मूर्ती या तस्वीर नहीं रखनी चाहिए। क्योंकि इससे मूर्ती दोश लग सकता है, साथ ही धन की हानी हो सकती है, गणेश जी को पंचामृत भी नहीं चड़ाना चाहिए, क्योंकि इसमें मौजूद दही चंदर का प्रतीक होती है, और चंदर देव को गजानन ने श्राप दिया था, गणेश चतुर्थी के दिन च कैथा नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि ये गणेश भगवान का पसंदीदा फल है, और गजानन के पूजा वाले दिन इसे तोड़ना भगवान का अपमान समझा जाता है, गणेश पूजा में रखें खास बातों का ध्यान्ज, आचार्य दीपकुमार का कहना है कि भगव में तुलसी का न करें इस्तेमाल, आचार्य दीपकुमार ने बताया कि भगवान गणेश की पूजा करते समय भग्त को इस बात का ध्यान रखना चाहिए, कि उन्हें पूजा के दौरान कभी भी तुलसी के पत्ते नहीं चड़ाने चाहिए, क्योंकि माता तुलसी के विवा प्रस्ताव को गणपती ने ठुकरा दिया था, और माता तुलसी ने ही भगवान गणेश को दो विवाह होने का श्राप दिया था, इस बात का भक्त को विशेश ध्यान रखना चाहिए, पूजा के दौरान न पहने काले कपड़े, इसके अलावा भगवान गणेश की पूजा के दौरान पीले, सफेद या लाल रंग के वस्त्र पहन सकते हैं, आचार्य दीप कुमार ने बताया कि चाहिए, अगर भक्त के द्वारा व्रत रखा गया है, तो खाने में नमक न खाएं, पूजा स्थल पर न छोड़ें, भोग का प्रसाद भगवान गणेश का द इसके अलावा खाद्य पदार्थ, पूजा स्थल पर बिलकुल न छोड़ें, भगवान गणेश की पूजा करने के बाद उनको भोग में लगाए गए खाद्य पदार्थ को पूजा स्थल पर नहीं छोड़ा हाना चाहिए, कि ऐसा करने से घर में दरिद्रता आती है, पती की पूजा में दीपक जलाने को लेकर भी विशेश सावधानी रखनी चाहिए, भक्त को पूजा के दौरान दीपक जलाने से पहले उसकी स्थिती तय कर लें, दीपक जलाने के बाद बार बार उसकी स्थिती बदलना ठीक नहीं होता, ऐसा करने से पूजा का शुभ फल नहीं मिलता है चलिए जान लेते हैं गणेश उत्सव के दौरान कौन से कम है जो हमें जरूर ही करनी चाहिए जिसे सभी मनों कामनाएं इच्छाएं एक ही दिन में पूरी हो जाते हैं